तो दोस्तों मेरा नाम है राहुल, स्वागत है आपका टेक्निकल वर्क यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको ये बताने वाला हूँ जो हमारा OverLoad Relay होता है उसमें रिले की Setting कैसे करते हैं और इसी साथ में जो हमारा OverLoad Relay पे टर्मिनल होते हैं उस पर Connection कैसे करते हैं, पावर के Connection कैसे करते हैं, कंट्रोल वायरिंग के Connection कैसे करते हैं और इसी साथ में जो हमारा OverLoad Relay होता है उसमें एनओ और एनसी Contact कौन सा होता है और कैसे Connection करते हैं इसके बारे में जानने वाले हैं। और इसी के साथ मैंने दो एमसीबी ले रखा है जिसमें फेस और न्यूट्रल सप्लाई कनेक्ट हो रखी है। और यहाँ पर हम OverLoad Relay पे देखते हैं जो OverLoad Relay स्नाइडर कंपनी का है, अलग अलग टाइप के अलग अलग कंपनी के आते हैं। तो यहाँ पर देखिए इसके कवर को खोल दिया, यहाँ पर जो रिले की रेंज आपको दिखाई दे रही है वो तेईस एम्पियर से लेके बत्तीस एम्पियर तक की है। और इसी साथ में जो ऊपर तीन टर्मिनल दिखाई दे रहे हैं उसे हमें कॉन्टैक्टर के साथ कनेक्ट करना होता है। कॉन्टैक्टर में जो पहले तीन टर्मिनल होते हैं इस टाइप से इसे कनेक्ट कर देते हैं जिससे कॉन्टैक्टर को सप्लाई मिलती है OverLoad Relay के थ्रू। और यहाँ पर बात करते हैं पहले Setting की, बाद में Connection को देखेंगे। तो यहाँ पर जो OverLoad Relay की रेंज हमने देखी यहाँ पर तेईस एम्पियर से लेकर बत्तीस एम्पियर तक की है। रिले की Setting करने से पहले आपको सप्लाई को ऑफ कर लेना, इसके बाद इस टाइप से टेस्टर लगाना है। और यहाँ पर जो आपको वाइट कलर का जो पॉइंट दिखाई दे रहा है इस टाइप से अगर आप उल्टे साइड घुमाते हैं तो रिले की Setting कम हो जाएगी और राइट साइड में घुमाते हैं रिले की Setting बढ़ जाएगी। डिपेंड करता है आपकी मोटर कितने एम्पियर करंट ले रही है, इसके हिसाब से आपको रिले की Setting करनी है। अब बात करते हैं यहाँ पर जिसके टर्मिनल होते हैं, नीचे वाले जो तीन टर्मिनल होते हैं इसमें हमें थ्री फेज सप्लाई कनेक्ट करना होता है। पहले में रेड फेज, दूसरे में येलो फेज, तीसरे में ब्लू फेज, इस टाइप से सप्लाई कनेक्ट हो जाती है। और इसी साथ में ऊपर जो आपको चार टर्मिनल दिखाई दे रहे हैं, नाइन्टी सेवन और नाइन्टी एट टर्मिनल जो होता है वो एनओ Contact होता है और नाइन्टी फाइव और नाइन्टी सिक्स जो होता है वो एनसी Contact होता है। एनओ Contact का मतलब होता है नॉर्मली ओपन, नॉर्मल कंडीशन में जो सर्किट होती है वो ओपन होती है। और एनसी Contact का मतलब होता है नॉर्मल कंडीशन में जो सर्किट होती है वो क्लोज होती है। तो इस टाइप से Contact होता है। अब किस टाइप से वर्क करता है अभी थोड़ी देर में प्रैक्टिकल करके चेक करेंगे। अब इसी टाइप से इसके Connection होते हैं। और इसी साथ में आपको यहाँ पर दो बटन दिखाई दे रहे हैं, एक में लिखा है रीसेट, एक में लिखा है स्टॉप। जब आपको रीसेट करना होता है या फिर आपका OverLoad Relay ट्रिप हो जाता है तो आपको रीसेट करना होता है इसको दबा के। और यहाँ पर जो स्टॉप वाला, अगर स्टॉप वाले बटन को प्रेस करते हैं तो आपको कॉन्टैक्टर की सप्लाई ब्रेक हो जाती है। और इसी साथ में यहाँ पर जो आपको OverLoad Relay दिखाई दे रहा है इसमें ऊपर तीन टर्मिनल जो कि हम कॉन्टैक्टर के साथ कनेक्ट करते हैं। और इसी के साथ आपको नीचे जो तीन टर्मिनल दिखाई दे रहे हैं इसमें हमें मेन सप्लाई कनेक्ट करना होता है, three phase supply, red phase, yellow phase और ब्लू फेस। और इसी के साथ में यहाँ पर आपको देखिए यहाँ पर रीसेट करने का भी ऑप्शन दे रखा है। इस OverLoad Relay में जो रिले की रेंज है वो साढ़े चार एम्पियर से लेकर साढ़े सात एम्पियर है। जब भी आप रिले की Setting करते हैं तो आपको पता होना चाहिए आपकी मोटर कितने एम्पियर करंट ले रही है, इसके हिसाब से सेट करना है। यहाँ पर देखिए आपको एक कट दिखाई दे रहा है जो कि यहाँ पर शो कर रहा है कितने एम्पियर पे सेट हो रखा है। रिले की Setting करने से पहले सप्लाई को ऑफ कर लेना और इस टाइप से टेस्टर लगा के रिले को सेट करना, जितने एम्पियर आपकी मोटर करंट ले रही है इस हिसाब से सेट कर देना। देखिए मैंने छः एम्पियर पे सेट कर दिया है। अब बात करते हैं जो कंट्रोल वायरिंग के Connection होते हैं वो कैसे होते हैं। देखिए यहाँ पर आपको नाइन्टी फाइव नंबर टर्मिनल दिखाई दे रहा है जो कि एनसी Contact होता है। इसी के साथ में यहाँ पर जो आपको नाइन्टी सिक्स टर्मिनल दिखाई दे रहा है ये भी एनसी Contact होता है। नाइन्टी फाइव से सप्लाई नाइन्टी सिक्स में जाती है।
और इसी साथ में यहाँ पर आपको 97 और 98 टर्मिनल दिखाई दे रहा है, ये दोनों एनओ Contact होते हैं। जब OverLoad Relay ट्रिप करता है उस केस में क्या होता है, ये 97 और 98 है वो एनसी Contact बन जाता है। अब बात करते हैं यहाँ पर जो एनओ Contact और एनसी Contact है वो होता कैसे, कैसे वर्क करता है। जैसे मैंने बताया जो एनओ Contact होता है नॉर्मली ओपन होता है और एनसी Contact होता है वो नॉर्मली क्लोज होता है। तो वो किस टाइप से वर्क करता है, कैसे हम समझ सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए इसे समझाने के लिए मैंने एक तार का टुकड़ा ले लिया है। इसके बाद यहाँ पर हम दोनों में से किसी भी OverLoad Relay को ले लेते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने एल एन टी वाले OverLoad Relay को ले लिया है। अब यहाँ पर हमें फेस सप्लाई चाहिए, तो यहाँ पर जो एम सी बी आपको दिखाई दे रही है इसके आउटपुट टर्मिनल से हम फेस सप्लाई ले लेते हैं। देखिए यहाँ पर मैं इसकी वायर को कनेक्ट कर देता हूँ। देखिए यहाँ पर मैंने इस वायर को एम सी बी में कनेक्ट कर दिया, यहाँ से फेस सप्लाई मिल जाएगी। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर जो हमारा OverLoad Relay है उसे हमें 95 नंबर टर्मिनल से कनेक्ट करना है और इसी के साथ में हमें 97 नंबर टर्मिनल पर भी सप्लाई देना है। तो इसके लिए मैंने एक तार का टुकड़ा ले लिया जिससे मैं 95 और 97 को लूप कर सकूं। और यहाँ पर जो हमने फेस सप्लाई ली है इसमें हमें इस तार को ज्वाइन कर देना है। देखिए मैंने इस टाइप से ज्वाइन कर दिया। अब इसके पहले टर्मिनल को हमें 95 नंबर टर्मिनल पे कनेक्ट करना है। इससे क्या होगा, OverLoad Relay को सप्लाई मिल जाएगी। और इसी का जो दूसरा साइड है उसे हमें 97 पे कनेक्ट करना होगा। देखिए मैं पहली वाली जो वायर है उसे 95 नंबर टर्मिनल पे कनेक्ट करता हूँ। तो यहाँ पर जो 95 नंबर टर्मिनल है एनसी Contact है, तो यहाँ पर OverLoad Relay को सप्लाई मिल जाएगी। इसी के साथ में हम 97 वाले को भी सप्लाई देना है। तो देखिए इस छोटे से तार के टुकड़े से मैंने इस 97 वाले को भी लूप कर दिया है। अब यहाँ पर 95 और 97 दोनों को सप्लाई मिल गई है। अब एग्जांपल के लिए मैं यहाँ पर एक बल्ब होल्डर ले लेता हूँ। देखिए मैंने ले लिया है। यहाँ पर जो हमारा बल्ब है इसे ऑपरेट होने के लिए फेस और न्यूट्रल सप्लाई चाहिए। हमें क्या करना है, यहाँ पर जो ब्लैक वाली वायर है इसमें हम न्यूट्रल सप्लाई देते हैं। जो हमारा एमसीबी है उसमें जो दूसरी वाली एमसीबी है उसमें न्यूट्रल सप्लाई आ रही है, तो इसके आउटपुट में हम इस वायर को कनेक्ट कर देते हैं। तो यहाँ पर क्या बल्ब को न्यूट्रल सप्लाई मिल जाएगी। इस टाइप से देखिए वायर को कनेक्ट कर दिया। अब यहाँ पर फेस सप्लाई चाहिए। जैसे कि मैंने बताया जो हमारा OverLoad Relay होता है उसमें जो 96 नंबर टर्मिनल होता है एनसी Contact होता है। एनसी Contact का मतलब नॉर्मल कंडीशन में जो सर्किट है वो क्लोज है। तो देखिए यहाँ पर मैं इस वायर को कनेक्ट करता हूँ 96 नंबर टर्मिनल पे। जैसे कि मैंने बताया था यहाँ पर जो 96 नंबर टर्मिनल होता है वो एनसी Contact होता है। एनसी Contact मतलब ये होता है अगर आप 95 पे सप्लाई दे रहे हो तो 96 पे भी सप्लाई मिलनी चाहिए। तो यहाँ पर देखिए इसे चेक करने के लिए हम एमसीबी को ऑन करते हैं। तो दोनों एमसीबी को ऑन करते हैं। देखिए जैसे एमसीबी को ऑन किया हमारा जो बल्ब है वो जल गया है। यहाँ पर जैसे हमने OverLoad Relay में बल्ब का जो Connection किया है, बल्ब की जो वायर कनेक्ट की है वो हमने 96 नंबर टर्मिनल पे किया है और जो हमने फेस सप्लाई कनेक्ट किया है वो 95 नंबर टर्मिनल पे किया है। यहाँ पर जैसे मैंने बताया जो 95 और 96 नंबर टर्मिनल होता है वो एनसी Contact होता है। हमने बल्ब की वायर 96 पे कनेक्ट की है और जो फेस वायर हमने 95 पे कनेक्ट किया है। तो यहाँ पर 95 से सप्लाई होकर 96 पे जा रही है। नॉर्मल कंडीशन में क्या है, ये क्लोज सर्किट है।
और जो बल्ब का जो हमने न्यूट्रल सप्लाई वो डायरेक्ट कर रखा है। तो इस टाइप से यहाँ पर 95 और 96 नंबर टर्मिनल होता है वो एनसी Contact होता है। इसी के साथ यहाँ पर जैसे मैंने बताया यहाँ पर 97 और 98 जो टर्मिनल होता है वो NO Contact होता है। तो देखिए मैंने इस वायर को मैंने 98 पे लगा दिया है। तो यहाँ पर हम सप्लाई को ऑन करके चेक करते हैं हमारा बल्ब जलता है कि नहीं जलता है। जैसे कि 97 पे हमने सप्लाई को लूप कर रखा है। अब एमसीबी को ऑन करते हैं, देखिए जैसे मैंने दोनों एमसीबी को ऑन किया यहाँ पर जो हमारा बल्ब है नहीं जल रहा है। यहाँ पर 97 वाले टर्मिनल को सप्लाई तो मिल रही है बट यहाँ पर 97 से 98 पे सप्लाई पास नहीं हो रही क्योंकि वो नॉर्मली ओपन है। अगर हमारा OverLoad Relay किसी वजह से ट्रिप हो जाता है तो उस केस में 97 और 98 Contact होता है वो एनसी Contact बन जाता है और 95 और 96 Contact जो होता है वो NO Contact बन जाता है। तो इस टाइप से ये वर्क करता है। उस केस में हमें OverLoad Relay को रिसेट करना होता है। और जैसे कि मैंने बताया जब आपका OverLoad Relay किसी वजह से ट्रिप होता है तो उस केस में हमारा जो 97 98 में एनसी Contact होता है उस केस में हमारा जो बल्ब है वो जल जाएगा। तो दोस्तों इस टाइप से आपको NO, NC और रिले की Setting या फिर रिले के जो Connection होते हैं कैसे करने हैं इसके बारे में पता चल गया होगा। अगर आपको DOL स्टार्टर या फिर स्टार डेल्टा स्टार्टर के कंट्रोल वायरिंग करनी है तो इसके लिए मैंने अलग वीडियो बना रखा है जिसका लिंक मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप देख के Connection कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना। अगर आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe कर देना, इस Bell icon को प्रेस कर देना जिससे नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।